हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? The AVZ academy की तरफ से मैं मोहम्मद आफ्ताब आलम और हमेशा की तरह आप लोगों के लिए लेके आया हूँ एक शानदार, जानदार और आपके काम की वीडियो। और ये वीडियो मैंने बनाई है 10th क्लास के बच्चों के लिए जिन्होंने एग्जाम देना है एनआईओएस ओपन बोर्ड से 10वीं का और सब्जेक्ट ले रखा है 229 यानी कि डाटा एंट्री। अगर आप एग्जाम देने वाले हैं अप्रैल सन 2021 के अंदर या फिर अक्टूबर सन 2021 के अंदर, तो ऐसे में आप लोगों को 20 नंबर में ट्यूटर मार्क असाइनमेंट यानी कि शिक्षक अंकित मूल्यांकन पत्र बनाकर अपने अपने स्टडी सेंटर पर इसे जमा करवा देना है। इसकी जो लास्ट डेट है वो अप्रैल वाले बच्चों के लिए है 31 जनवरी, और ऐसे स्टूडेंट्स जो अक्टूबर के अंदर एग्जाम देंगे ऐसे बच्चों के लिए जो लास्ट डेट है वो है 31 जुलाई सन 2021। तो ऐसे में आप लोग फटाफट असाइनमेंट बनाकर अपने अपने स्टडी सेंटर पर जमा करवा दीजिए, जिससे कि आप लोगों को असाइनमेंट के अंदर बहुत अच्छे नंबर मिल सके। तो आप बिना किसी बकवास के फटाफट वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और देखते हैं क्या है खास इस वीडियो के अंदर आप लोगों के लिए।
तो प्यारे बच्चों सबसे
पहले मैं आपको सन 2020 और 21 का जो है क्वेश्चन पेपर दिखा देता हूं। ये देखिए, ये क्वेश्चन पेपर है डाटा एंट्री ऑपरेशन का, जिसका पेपर कोड है 229, शिक्षक अंकित मूल्यांकन पत्र, और ये है आपको 20 नंबर का, ठीक है, आपको 20 नंबर प्रोवाइड करवाएगा ये असाइनमेंट। सभी क्वेश्चनों के अंदर दो ऑप्शन दे रखे हैं। जैसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर दीजिए। पहला क्वेश्चन है, सिस्टम सॉफ्टवेयर व एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में अंतर लिखिए। अगर आपको इसका आंसर आता है तो अच्छी बात है, नहीं आता तो फिर आप सेकंड वाला यूज इसको जो है सॉल्व कर सकते हैं। राज स्वयं किसी कंप्यूटर को असेंबल करना चाहता है, वह अपने कंप्यूटर को असेंबल करने के लिए हार्डवेयर पार्ट्स खरीदना चाहता है, तो दिस दैट जो भी अगर है इसको पढ़ लीजिए, और दोनों में से जो भी आपको अच्छा लगता है, जो इजी लगता है, वो आप आंसर लिख सकते हैं। तो मैंने आप लोगों के लिए ये वाली प्रॉब्लम सॉल्व कर दी है, आप लोगों को बहुत अच्छे से आंसर मैंने सॉल्व करके दिया है, जैसा दिया है वैसा ही आप लोगों को सॉल्व करना है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। असाइनमेंट सॉल्व करते समय आपको सिर्फ दो पेन का यूज करना है, ब्लैक और ब्लू। ज्यादा कलर का यूज ना करें। अगर दूसरे कलर का यूज करना चाहते हैं तो आप जो है रेड और ग्रीन पेन का यूज ना करें, बाकी किसी भी पेन का यूज कर सकते हैं। बाकी अच्छा रहेगा अगर आप दो कलर का यूज करते हैं तो। मुझे ये जो पहले वाला क्वेश्चन था सिस्टम सॉफ्टवेयर व एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में डिफरेंस अच्छा लगा तो मैंने इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। आपको भी paragraph wise same, same to same जो है सॉल्व करना है, जिससे कि आपको अच्छे मार्क्स मिल सके। और प्यारे बच्चों, आपको मैं एक बात और बता देता हूं, यूट्यूब पर जो है आप लोगों को हो सकता है और दूसरे चैनल भी इस तरीके से टीएमए सॉल्व करके दे रहे हों, बट आप जो है प्लीज उन चैनल से टीएमए मत लीजिएगा, मत सॉल्व कीजिएगा, क्योंकि वो खुद दसवीं बारहवीं फेल होते हैं और आप लोगों को सही आंसर नहीं देंगे। और अगर आप आंसर सही नहीं लिखेंगे तो फिर आपको मार्क्स भी अच्छे नहीं मिलेंगे। तो ये ज़रूरी है कि आपको सही आंसर मिले, आप सही आंसर लिखें और आपको अच्छे मार्क्स मिलें। मुझे पिछले 12 से 13 साल का एक्सपीरियंस है चैनल चलाने का और जो है एनआईओएस ओपन बोर्ड के अंदर पढ़ाने का, तो मैं आपको जो आंसर दूँगा वो बिल्कुल राइट करेक्ट होंगे। तो आप प्लीज़ ऐसी जो है गलतफहमी में मत रहिएगा और आप जो है लालच में आकर दूसरे जो है आंसर मत लिख लीजिएगा, क्योंकि फ्यूचर आपका है। तो ये आंसर आप लिख लीजिए, क्वेश्चन भी मैंने दे दिया है और आंसर भी उतार लीजिए। सिस्टम सॉफ्टवेयर, और देखिए मैंने इसको जो है डायग्राम के माध्यम से भी समझाने की कोशिश की है। ये रहा आपका डायग्राम, ये डायग्राम भी आपको बनाना है। जो पेज आपको लेने हैं तो ये देखिए एक साइड आपका लाइनिंग वाला पेज होगा और दूसरी साइड जो है वो ब्लैंक पेज होगा। ब्लैंक वाले साइड में आपको बना देना है डायग्राम, जिससे कि आपको मार्क्स मिले बहुत अच्छे। अगर आपका असाइनमेंट में अगर दो तीन डायग्राम बन जाते हैं तो ये समझ लीजिए आपका जो चेकर है, जो आपका एग्जामिनर है, आ, उसके ऊपर बहुत अच्छा इंप्रेशन पड़ता है और वो आपको आराम से 20 में से 19 या 18 नंबर दे देता है। लेकिन अगर आप इस तरीके के जो डायग्राम है कम यूज करेंगे या फिर नहीं बनाएँगे तो फिर आपको 10-12 नंबर से ज्यादा नहीं मिलेंगे और आपकी पूरी की पूरी परसेंटेज खराब हो जाएगी। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो आइए इसको सॉल्व करने से पहले इसका क्वेश्चन देख लेते हैं।
देख लेते हैं।
ये रहा क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसमें भी दो ऑप्शन दे रखे हैं, पहला और दूसरा। तो मैंने जो है ये पहले वाला सॉल्व कर दिया है और अगर आप सेकंड वाला भी सॉल्व करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बट ऐसा करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, जैसा दिया है बस वैसा ही आपको लिख देना है। आइए अब आंसर की बात कर लेते हैं। ये देखिए फाइंड की शॉर्टकट की, फॉर्मेट प्रिंटर की शॉर्टकट की मैंने ये लिख दी है सेकंड वाले ऑप्शन पे, फिर सबस्क्रिप्ट और उसके बाद है आपका चेंज केस। आंसर बिल्कुल राइट है, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, आप इसे लिख लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आपको असाइनमेंट बनाते समय किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत हो तो हमें व्हाट्सएप पर जरूर बताइएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा, हम आपकी पूरी मदद करेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, एम एस एक्सेल की कोई दो विशेषताएँ लिखिए। तो आंसर मैंने यहाँ पर देखिए लिख दिया है, आप इसे लिख लीजिए। बट प्यारे बच्चों, मैं आप लोगों को इसका आंसर पूरा नहीं बताने वाला हूं, पहले हम इसके क्वेश्चन को देखते हैं। ये देखिए क्वेश्चन नंबर जो थ्री है, इसमें एम एस एक्सेल की कोई दो विशेषता मैंने इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है यहाँ पर, और इसके अंदर देखिए आप लोगों को बनाना है अच्छा सा डायग्राम। और क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर भी देखिए यहाँ पर भी आपके पाँच जो है चार्ट आ, मैंने तैयार किए हैं, चार्ट को परिभाषित कीजिए। पाँच से सात जो है मैंने चार्ट्स के प्रकार बताए हैं और किन्हीं तीन प्रकार के चार्टों का मैंने अच्छे से एक्सप्लेनेशन दिया है, वो भी डायग्राम के साथ, जिससे कि आपको नंबर बहुत अच्छे मिल सके। उसके बाद अगर आप यहाँ पर देखेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर, क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर, तो ये सभी जो है आपके प्रैक्टिकल वाले क्वेश्चन हैं, जिसे हमने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों, दोस्तों, मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर पहले और दूसरे का आंसर ही प्रोवाइड करवा रहा हूं। अगर आप लोगों को तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे का आंसर चाहिए तो फिर आपको हमारा पार्ट टू देखना पड़ेगा। मैं इसे जानबूझकर इसलिए बीच में छोड़ रहा हूं ताकि जो है अगर आपको उसकी रिक्वायरमेंट होगी तो आप जो है ज़रूर मुझे कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि विदाउट रिक्वायरमेंट कोई भी वीडियो बनाना बेवकूफ़ी है। अगर आपको लगता है कि आपको ये असाइनमेंट पूरा सॉल्व करके देना चाहिए और आपको इम्पोर्टेंट है, लेना है, तो आप मुझे कमेंट करके बताइए। और मैं आपको एक छोटा सा एक टारगेट दे रहा हूँ वन थाउजेंड लाइक का। एक हज़ार लाइक जैसे इस वीडियो पर आते हैं, मैं आप लोगों को पार्ट टू के अंदर question number three, four, five, six solve करके दे दूंगा। और मुझे उम्मीद है कि ऐसा आप बहुत जल्दी कर लेंगे और जो भी आपको टारगेट दिया गया है आप उसे बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लेंगे। लेकिन अगर आप टारगेट कंप्लीट होने से पहले इसका पूरा का पूरा सिक्स के सिक्स क्वेश्चन का आंसर लेना चाहते हैं, रिक्वायरमेंट है, ज़रूरी है, आपके पास टाइम नहीं है, तो फिर आप इसका हमसे PDF परचेज कर सकते हैं। PDF के अंदर आपको एक से लेकर छः तक सभी के आंसर मिल जाएंगे, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा सा चार्ज देना पड़ेगा। उसके लिए आपको फिफ्टी रुपीज़ पे करने पड़ेंगे और आपको इसके एक से लेकर सिक्स तक के सभी आंसर प्रोवाइड करवा दिए जाएंगे विद PDF, जिसे आप प्रिंट आउट निकलवा कर डायग्राम पेस्ट कर सकते हैं और जो है आराम से इसे लिख भी सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं आपको वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी और अगर आप किसी भी तरह का कोई भी क्वेश्चन मुझसे पूछना चाहते हैं तो कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी बच्चों का तहे दिल से शुक्रिया।